लाइफ में अगर आपके पास कवे भी चॉइस ना हो आपको फ्रीडम न मिले तो उस फ्रीडम को पाने के लिए किस हद तक आप जा सकते हो या सही क्या गलत इसमें क्या डिफरेंस होगा इसी एक ठीम को लेकर आज के हमारे मुवी इंसिकरेट ही आती है स्टार्टिंग में तो सब कुछ ठीक लगता है पर बात में स्टोरी के कैरेक्टर्स ये डार्ट टर्न लेते हैं एक अफेर लाइफ और डेट का गेम बन जाता है स्टार्ट करने से बेले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किस देरी के एक्स्मेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होने पर हम देखते हैं कि फादर अपनी छोटी बेटी को अपनी सिस्टर के बास छोड़ जाते है उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी और वो खुद अकेले अपनी बेटी को समाल नहीं सकता था सिस्टर का नाम था मैडम रिक्विन हम इसे पूरी मूवी में मैडम बुलाएंगे ब्रदर कहता है मैं जल्दी आकर मेरी बेटी को लेकर जाओंगा तब तंक इसका खैल रखना अपनी सिस्टर को थोड़े से पैसे उसने दे दिये और कहा कि मैं और भी भेशता रहूंगा यह जो चोटी लड़की थी इसका नाम था तेरेस मैडम को एक बेटा है जिसका नाम एक कमील कमील हमेशा बिमार रहता है इनके पास एक्सरा रूम नहीं था तो मैडम तेरेस और कमील को एक ही रूम में सुलाती है तेरेस ना अपने फादर को बहुत मिस किया वो हमेशा सी को देखकर अपने फादर की याद करती थी उसे लगता था कि जल्दी आ जाएंगे पर वो आये ही नहीं बच्पन से लेकर बड़े होने तक टेरेस को कमील का खयाल रखना पड़ा उसके फादर कभी वापस नहीं आए मैडम कहा करती थी मेरे ब्रदर ने कभी भी कोई भी प्रॉमेस कम्प्लीट नहीं किया वो तुम्हें लेने के लिए भी नहीं आएगा टेरेस बड़ी हो चुकी थी तो अपनी बॉड़ी उसने डिस्कावर किये फिल्ड पर जो वर्कर काम करता था उसे देखकर वो अपने आपको प्लीज करती थी एक दिन जब वो घर पर आई तो कमील बाहर था कमील की तबियत खराब होती है तो मैडम कभी भी उसे बाहर नहीं जाने देदी थी टेरेस के मिल से कहती है कि मुझे किस करो कमील इस बात को सही से समझ नहीं पाता उसे गाल पर वो किस करता है टेरेस उसे बता रही थी मुझे इस तरीके से किस नहीं चाहिए तब ही वहाँ मैडम आके मैडम टेरेस को न्यूज देती है तुम्हारे फादर की डेथ हो चुकी है टेरेस के फादर ने कुछ पैसे छोड़े थे इससे अपनी financial situation जारा ठीक करेंगे इसके बाद हम देखते हैं कुछ दिन गुजर चुके है आज कमिल बहुत ही खुश था क्योंकि इसे पैरिस में जाब मिल चुका है वहाँ पर accounting का जाब वो करेगा अपनी मदर को कह रहा था कि अब हम सब वहाँ मूँ होंगे मैडम पहले मना करती है पर कमिल कहता है आप हमेशा मुझे प्रोटेक करते हो मुझे अब इस घर का control लेना चाहिए अपने बेटे को responsible देखकर मैडम को भी अच्छा लगा मैडम का भी एक सपना था कि उसका एक छोटा सा shop हो पैरिस में इस shop वो खोलने वाले है मैडम ने का जाने से पहले हम शादी कर लेंगे तेरिस कहती कि किस के शादी मैडम ने कहा कि तुम्हारी और कमील की तेरिस इस पर कुछ भी नहीं बोलती मैडम ने का तुम्हारी मदर का कोई भी अता पता नहीं था तुम्हें एक illegal child हो ये वक्त हमारा 1800 का था तो मैडम ने का illegal child को सही से ट्रीट नहीं किया जाता मैडम ने टेरेस कोई ओफर थी तो उसे थैंक्फोल होना चाहिए टेरेस के पास भी और कोई ओप्शन नहीं था उसे कमिल से शादी करनी पड़ी इसके बाद ये डारेक्ली पैरिस आ चुके है इनके पास जादा पैसे नहीं थे तो डार्क रूम्स वगरा इनने लेने पड़ते है कमिल कोई अच्छा नहीं लगा पर वे भी उसके पास और कोई आप्शन नहीं था यहाँ पर टेरेस को हम बास के फ्रेम में देख सकते है यानि क्यों से लग रहा था क्यों जेल में है कमिल अपना काम स्टार्ट करता है और दिन बर घर के बाहर ही रहता है टेरेस उसे पूछती है क्या तुम अपने काम से खुश हो कमिल कहता है मुझे वो बसंद तो नहीं है वो घूमने के लिए जू चला जाता है वहाब और उसे बहुत अच्छा लगता है आज राट टेरेस कमिल के साथ इंटिमेट होना चाती थी पर कमिल कोई भी इंट्रेस नहीं दिखा था नेकसिन में हम देखते है हर चूस्टे को मैडम के हैं गैदरिंग होती है सिटी को कुछ ओफिशल उसके पहचान के लोग ये सब गेम्स खेलने के लिए आया करते है आज यहाँ कमिल अपने एक फ्रेंड को लेकर आया इसका नाम था लॉरेंट लॉरेंट कमिल का बजबन का फ्रेंड है उसका ओफिस में काम करता है मैडम भी लॉरेंट को देखकर बहुत ही खुश थी यहाँ कितना बड़ा हो चुका है मैडम की सब फ्रेंड में एक पुलिस ओफिसर भी था वो डेट बोडिस के बारे में बात कर रहा था लॉरेंट एक आर्टिस्ट है तो गहता है कि मैंने डेट बोडिस के भी पेंटिंग बनाई है उससे पुछते हैं तुमने ऐसा क्यों किया लॉरेंट ने कहा कि मैं न्यूड मॉडल्स की पेंटिंग बनाया करता था तेरे से बात सुनकर इंटरस्टेड हो गई वो कहता है एक बार मेरे फादर ने मुझे पकड़ लिया उन्हें शौक लगा और सीडी से वो नीचे गिर गए थे इसके बाद वो कभी भी घर में पेंटिंग नहीं बनाता लॉरेंड ऐसा आर्टिस्ट है जो अपने आर्ट के लिए कभी भी स्ट्रगल नहीं करेगा उसे लाइफ में चीज़े आसानी से चाहिए लॉरेंड ने यहाँ सब बाते की उस पूरे टाइम टेरेस उसे देख रही थी लॉरेंड उसे देखते हुए पकड लेता है तो टेरेस को घुटन में सुसोने लग गई कमिल भी लॉरेंड के आर्ट में इंडरस्टेट था तो कहता है मेरी तुम पेंटिंग बनाओ यह जब पेंटिंग बना रहे थे तब ही टेरेस भी इनके साथ थी कमिल नूड पेंटिंग के बारे में लॉरेंड से बूचता है कमिल ने भी नूड पेंटिंग करने का ट्राइ किया था पर वो नर्वस हो जाता था लॉरेन कहता है जब भी मैं किसी मॉडल की पेंटिंग करता हो तो उसमें हिपनोटाइज हो जाता हो उस मॉडल में और मुझ में एक डिजायर क्रेट हो जाती है मैं एक दिन मॉडल के पास कया उसे टच किया उसके बाद हम इंटिमेट हो गए थे कमिल कहता है कि उसने कुछ कहा नहीं लॉरेंट ने कहा यो फेर से मुझे चाहती थी ये सब बाते सुनकर टेरेस अनकमफ़टेबल होके कमिल की पेंडिंग होने के बाद सब लोग इसे देखते है मैडम को ये पेंडिंग बहुत ही अजीब लगी लाइफ लेस लगी पर फिर भी ये पेंडिंग अच्छी थी सब लॉरेंट से इंप्रेस हो गए कमिल को कुछ काम था तो अब रूम में लॉरेंट और टेरेस से दोनों अकेली थे इन दोनों में पूरे वक्त एक केमिस्ट्री थी लॉरेंट ने टेरेस से कहा कि अपने कबड़े उतारो टेरेस डर रही थी तो लॉरेंट कहता है हमारे बास बहुत ही कम टाइम है जल्दी से इंटिमेट हो जाते है इसके बाद इनका मिलने का सिलसला स्टार्ट हो गया एक दिन जूज़े पर कमिलने फिर से लॉरेंट को अपने घर पर बुलाया रात में जाने से पहले लॉरेंट सुबाई टेरेस के पास आ जाता है इस बारे टेरेस के बेडरूम में ही थे लॉरेंट को लगता है कि टेरेस का वेडिंग बेड है यहाँ पर इंटिमेट होना गलत होगा टेरेस कहती कि इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता लॉरेन सप्राइस था जब फर्स टाइम वो टेरेस से मिला था तो बहुत ही डरी हुई थी और उसमें इतना confidence आया कैसे रात में जब एक गेम खेल रहे थे तो टेरेस की मूज अच्छी थी टेबल पर का एक आदमी कहता है जो लोग शान्द होते हैं कम बोलते हैं उनी से हमें डर कर रहना चाहिए पता नहीं कि उनके माइड में क्या चल रहा है मैडम जब नीचे स्टोर समाल दी थी तो हमेशा टेरेस बहाना बनाती थी उसका सर दुकरा है वो जब बेडरू में आती तो लोरेन आल्रेडी वहा होता ये इंटिमेट हो जाते है ये इसी तरीके से अपना अफेर कंटिनू करते है टेरेस लोरेन से कहती है तुमने मुझे बहुत ही लेट ढूंडा लोरेन कहता है कि ऐसा नहीं है सब कुछ टाइम में ही है टेरेस उसे कहती है प्लीज मुझे इस सबसे बचा लो एक कराट टेरेस अपने बेड़ से उठकर खिटकी में देख रही थी कमिल जग गया तो उसे पुछता है कि क्या कर रही हो टेरेस कहती है कि मैं रिवर का आवाज सुनने की कोशिश कर रही हो बचपन से उसके फादर वापस आएंगे इसलिए सी का आवाज वो सुनती रहती थी आज भी जब वो रिवर का आवाज सुन रही है तो अपना फ्रीडम वो जाती है एक दिन लॉरेंट और टेरेस एक साथ थे टेरेस उसे कहती है फरस टाइम मैं जब तुमसे मिली थी तो मैंने तुम्हें हेट किया था लॉरेंट पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे हेट करते हो टेरेस ने कहा कि हाँ क्योंकि मुझे पता है कि तुम मझे छोड़ कर चले जाओगे लॉरेंट कहता है कि ऐसा कवी भी नहीं होगा आज कल कमिल ज़रा परिशान था टेरेस कुछ खोई-खोई से लगती है वो लॉरेंट से इस बात के बारे में बात करता है वो कहता है कि कमिल मुझे से दूर जा रही है जब वो अपनी विलेज में रहा करते थे तो सब कुछ ठीक था लॉरेंट कहता है सिर्फ तुम उससे प्यार करो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा रात में फिर टेरेस कमिल के साथ इंटिमेट हुआ टेरेस इसे सैटिस्वाइड नहीं थी और भी कुछ दिन चले के पर कमिल को अभी भी लगता है कि टेरेस उससे दूर जा रही है उसने डिसाइड किया अब वो फिर से अपने विलेज में चला जाएगा ये बात उसने टेरेस से कही तो टेरेस बहुत ही डिस्टब हो गए वो कहती है अब हमारी पूरी लाइफ या है तुमने मुझसे इस बारे में डिसकस भी नहीं किया कमिल कहता है घर के सारे डिसीजन में लेता हो मुझे तुम्हें पुछने की ज़रूरत नहीं एक राज जब टेरेस और लॉरेंड मिले तो टेरेस उसे सब कुछ बताती है इन दोनोंने मिलकर प्लान बनाया कमिल को मार डालेंगे लॉरेंड कहता है कि एक एकसिडन्ट की तरह लगेगा कोई भी वरी मत करो टेरेस जा रही थी तो उससे बुछता है क्या तो मेरी हो टेरेस कहती कि हाँ उसने भी यही चीज़ उससे बुछी लॉरेंड भी इसके लिए हाँ कहता है अगली दिने तीनों मिलकर एक पार्क में आये टेरेस कहती है कि मुझे आसपास पाने की आवाज आ रही है वो बोटिंग करना चाहती थी पर कमिल बहुत ही ज़ादा ठक चुका था वो यही बर लेट कर सो जाता है लॉरेंड भी इनके पास बेठा यही पार्क में वो टेरेस को टच करने लग गया अजानक से इनके जान पैजान के लोग या आ आ गये पर उन्होंने कुछ भी देखा नहीं था उन्हें भी बोटिंग करनी थी तो आगी चले गए थोड़ी दिर में कमिल के उठने के बाग यह सारे बोटिंग के ले जाते है टेरेस बोट में आ नहीं गई थी वो अपने ब्लैन को सेकंड गेस कर रही है वो कमिल को मारना नहीं चाहती लॉरेन कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ इसके बाद टेरेस भी उसके साथ चली गई हम डिरेक्ली देखते है कि लॉरेन टेरेस को स्विम करता हुआ किनारे तक लेकर आया था इन्होंने प्रिटेंड किया इनकी बोट डूप कई इसमें कमिल की डेथ हो गई ये दोनों मिलकर रोने का प्रिटेंड करते है इनके पहचान के सब लोग आसपास ही थे तो उन्हें घर लेकर आये राद बार सब लोग कमिल की बोड़ी ढूण रहे थे फाइनली बोड़ी मिली तुमने हमेशा उसका ख्याल रखा है तुम इसे मरने कैसे दे सकती थी उसकी डेथ हो गई और तुम बज़ गई ये कैसे पॉसिबल है मैडम की एक फ्रेंड उसे समालती है क्या थी कि इसमें किसी का भी फॉल्ट नहीं है अब कमिल की डेथ को एट मांस हो गए थे और मैडम अब भी कम में थी अपने फ्रेंड के साथ मिलकर फिर से चूजडे नाइडे स्टार्ट करते है मैडम ने कहा किसी को डूबने में कितना टाइम लगता है वहाँ सब लोग उसे समझाने की कोशिश करते कि अब इस बात को उसे जाने देना चाहिए इसके पीछे कोई भी रीजन नहीं होता मैडम ज़रा गुसा होके तो सब लोग यहाँ से चले जाते है लॉरेन ने मैडम को साहरा दिया कहा यूँ लोग आपके लिए केर करते है कमिल के जाने के बाद लॉरेन इनकी फैमिली का एक बहुती बड़ा पार्ट बन चुका था इतना सारा टाइम हो चुका पर फिर भी टेर्रिस को रात में डरावने सपने आते है उसे लगता है कि टेर्रिस उसे नीन में सफोकेट कर रहा है एक्चुली किसी भी आदमी को मारने के बाद उसकी गिल्ड बहुती जादा होती है बहुत सारे किलर्स का एक्सपरियंस है इसी की जान लेने के बाद वो डिस्टब हो चुके थे अब यही चीज़ टेर्रिस एक्सपरियंस कर रही है हर बार उसे कमिल की याद आती रहती है वो आज कल खुश नहीं रह सकती है एक दिन लॉरेन टेरेस से मिलने के लिए आया उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था टेरेस कहती है कि अब भी मुझे कमिल के डरावने सपने आ रहे है यही चीज लॉरेन भी अपने खुद के लिए एक्सप्रियेंस करता है वो भी बहुत ही डिस्टब हो चुका है टेरेस कहती है कि हम यहाँ से भाग चलते है लॉरेन कहता है यहाँ पर तुम्हारी पूरी लाइफ है तुम्हारा शॉप है हम इसे ऐसे नहीं छोड़ सकते टेरेस ने कहा कि यह शॉप मेरा नहीं है यह पूरे मैडम के ही नाम पर है यह सुनकर लॉरेन के एक्सप्रेशन चेंज हो गए थे टेरेस को शक जाता है यह शायद लॉरेन उसके पैसों के लिए उसके साथ है लॉरेन टेरेस से कहता है इस सब लोग के सामने तुम नाटक करो ये टेरेस के तुम्हें बहुत याद आती है मैडम के फ्रेंड्स ने नोटिस किया एक दिन जब मिले तो सब मिलकर मैडम को समझाते है कि टेरेस के अब शादी कर देनी चाहिए वो बहुत ही दुखी है मैडम कहती कि किस के साथ वो शादी करेगी वो कहते है कि लॉरेंट के साथ किसी स्टेंजर के साथ शादी करने से अच्छा वो कमिल के फ्रेंज से ही शादी करे ये सारे इस बात को मान गए टेरेस और लॉरेंट ही अलग रूम में थे टेरेस कहती है तुम किसी और के साथ थे मैं उसका सेंट तुम पर समेल कर सकती हूँ लॉरेन कहता है कि एक थी पर मैंने उसके साथ ब्रेक अब कर लिया है मैं नीन में ही तुम्हारा ही नाम लेता रहता हूँ सब लोग इनके पास है और कहा यह तुम दोनों को शादी करनी चाहिए यह दोनों भी मान जाते है इन दोनों की शादी के बाद मैडम ने अपनी विल चेंज की है मैडम की डेट के बाद उसके सारे पैसे टेरेस और लॉरेन को मिलेंगे वेडिंग नाइट पर लॉरेन कहता है कि आज वही रात है जिसका हम बहुत दिनों से वेड़ कर रहे थे टेरेस लॉरेन से बुछती है कमील की डेट कैसी हुई थी क्या उसने स्ट्रगल किया था लॉरेन कहता है कि तुम भी वहा थी क्या तुमने देखा नहीं टेरेस ने कहा मैंने मेरी आग बन कर ली थी लॉरेन कहता है मने शान्दी से उसे पानी में डाल दिया था टेरेस उस पर चीड़ कही कहती है कमील ने बहुत स्ट्रगल किया था तुमें उसे नहीं मारना चाहिए था लॉरेन कहता है तुम भी तु वही जाती थी कमील को मारने के बाद इन दोनों की लाइफ हेल बन चुकी है इसके बाद कुछ टाइम गुजर गया टेरेस लॉरेन और मैडम एक दिन पार्क में गए हुए थे मैडम कभी भी शौक से उबरी नहीं आज कल वो बहुत सारी स्टोरीज बताती है अब भी वो बताना स्टार्ट करती है तो लॉरेन इससे पक चुका था इस बार स्टोरी बताते हुए मैडम को कमील दिखा इस शौक की वज़े से उसे अटेक आया इसके बाद वो पैरलाइस हो चुकी थी और कुछ भी बात नहीं कर सकती थी अब इन दोनों को मिलकर इसका खैल रखना पड़ता है एक दिन लॉरेन जब मैडम को उठा कर लेकर जा रहा था तो उसे आईट आई कि वो उपर से उसे फेक देगा पर टेरेस ने उसे कहा पैसो के लिए तुम्हें हम दोनों की सिगनेचर लगईगी यानि कि टेरेस मैडम को बचा लेती है इनके मैरेज में भी आप प्रॉल्लम चल रहे थे लॉरेन को टेरेस का बनाय हुआ खाना अच्छा नहीं लगता आज कर लॉरेन भी हमेशा ड्रिंक करता रहता है एक दिन मैडम के सामने इन दोनों की फाइट हो गई टेरेस लॉरेन को ये कमिल को मारने का दोशी मानती है लॉरेन जोर से चिला कर टेरेस से गहता है हम दोनों ने मिल कर उसे मारा ये सब बात मैडम ने सुनी और वो बहुत ज़्यादा रिस्टव हो गई थी वो सब सुनने के बाद बहुत रोती है एक दिन चुज़डे पर मैडम से मिलने के लिए उसके सब फ्रेंड्स आय हुए थे वो टेवल पर अपने हाद से कुस लिखने की कोशिश कर रही थी वो बहुत राय करती है उसने टेरेस और लॉरेन का नाम लिखा वो आगे लिख पाती कि इन दोनोंने मिलकर कमिल को मार डाला पर वो बहुत ही एक्जॉस्टेट हो चुकी थी उसके फ्रेंड्स को भी ये बात समर्ज मिने आई एक दिन मैडम शॉप में थी तो उसे पैन और इंग दिखी वो इसे लिखने की कोशिश करती है पर उसके इंग नीचे गिर गई थोड़ी दिर में जब टेरेस मैडम के पास आई तो मैडम अपनी स्टिक्स से टेरेस को मारना चाती थी टेरेस कहती कि ट्राय करो मार डालो तुमने ही मेरी जिंदगी बरबात की है तुमारी वज़े से मुझे जबरदस्ती कमिल के साथ शादी करनी पड़ी टेरेस आजकल बहुत ही डिस्टरब थी तो बार में जाकर ड्रिंग भी करने लग जाती है वो लॉरेन के साथ आजकल इंटिमेट नहीं होना चाती अगले दिन जाकर लॉरेन ने कमिल को मार डाला ये देखकर उसकी फ्रेंड भाग जाती है वो हेल्प मागने के लिए वहाँ से भाग गई टेरेस और लॉरेन ने जब देखा तो मेडम को मारने के लिए उससे नदी के पास लेकर आए ये प्रीटेंड करने वाले थे कि नगदी के पास ये पिक्निक के लिए आए और मैडम की डेथ होके इनकी पास की वाइन में लॉयरे ने पॉईजन मिला दिया तेरेस के हाथ में भी चाको था इन दोनों ने एक दूसरे का प्लैन नोटिस किया ये डिसाइड करते है कि मिलकर सुसाइड कर लेंगे अरे ने एक साथ रहने के लिए कमिर की जान ले ली मर्डर की गिल्ड ये खुद सहन नहीं कर पाए इनका जीना हराम हो गया था किसे को मार कर ये अच्छी लाइब जी नहीं सकते ये ही आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज चानल सब्स्राइब कर दीजेगा हम फिर से मिलेंगे और एक रिमोव के साथ तब दिखले थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये